जैहिन दोस्तों वड़ी कुसकवरी टीये आर्मी की तयारी करने वाले व्यारतियों के लिए लगतार लंबे समय के बाद में टीये आर्मी को लेकर दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी और अच्छी गूड न्यूज आ चुकी है सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख ले नव बार्द टाइमस में भी यह न्यूज पब्लिष्ट हो चुकी है टीये आर्मी को लेकर और यह बर्थी दोस्तों कहां पर होगी कितने पदों पर होगी यहाँ पर आप देख लीजिएगा भारत माता की सेवा करना चाहते हैं तो हो जाएगा तैयार देवलाली केंप में होगी सेना बर्ती टीये आर्मी की बिल्कुल दोस्तों इसको लेकर मैं पूरी जानकारी आपको डिटेल से बताऊंगा कि इस रिकूट्मेंट में कौन-कौन से पदों पर रिकूट्मेंट होगा साथी सलेक कर दे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को आप जरूर सस्क्राइब कर ले ताकि आपको आगे आने वाली टीये आर्मी रिकूट्मेंट रेली से जुड़ी हर परकार की अपडेट आप सभी तक सब से पहले पहुंचते रहे तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी सारती एक प्लेटफोर्म है जो की आसानी से लोगिन आप इसे कर सकते हैं सारती एप पर एक खाता बना कर आप ओनलाइन कमाई शुरू कर सकते हैं पड़ाई के साथ साथ अगर आप ये किसान परिवार से हैं तो ये एप आपके लिए कापी महत्पूर रहने वाला है जिसमे आपको करसी उतपाद जैसे की कीट ना सक, उरक, बीज, पोदों के विकास नियाम, करसी मसीनरी, आदी की सुविदा उपलब्द कराए जाएगी साथी एक बार जब आप सारती एप पर ओर ओर करेंगे उतपादन दिये गए इस्तान पर दो से तीन दिन में डिलेवरी होने क के बाद उसका जो मार्जिन और लाब होगा वो सीधे आपके सारती खाते में जमा कर दिया जाएगा जिसे आप आसानी से अपने बैंक खाते में ट्रांसपर कर सकते हैं तो देर किस बात की लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में अभी जाए डाउनलोड करें और इसका फाइद जरूर ले अब बात करते हैं दोस्तों यह रिक्रूटमेंट रेली के बारे में यहाँ पर आप देख सकते हो दोंडी रोड के 116 वी भूदल वाइनी और 123 पैदल वाइनी टीये बटालियन में 16 से लेकर 18 दिसंबर के दोरान सेना भरती का आयोजन किया जा रहा है और यहाँ पर सेनिक जानल डूटी ट्रेड्समेन के पदों के लिए यह भरती होने जा रही है यहाँ पर कमांडिंग ओफिसर मेजर आकास दिम सिंग ने काया कि यहाँ पर दोंडी रोड पर प्रादेशिक सेना के मैदान में 8 राजे सहीत 3 केंदर सासित परदेश की सेना भरती होने व को भरती में सामिल होने का आउसर मिला है साती बात करें तो रही वार 16 दिसंबर को माराष्टरा के लावा यहाँ पर जोन फोर्ट उमिदवार और 17 दिसंबर को नासिक के लावा माराष्टरा और मंगलवार 18 दिसंबर को केवल नासिक जिले के उमिदवार बरती परकरिया मे सामिल होंगे वही बात करें तो ये रिक्रूटमेंट रेली क्रीडा संकूल मैदान में होगी उमिद्वारों को सुबज से बजय तक देवलाली केम्प के आनंद रोड इस्तित क्रीडा संकूल मैदान पर पहुँचना होगा जहां पर जवान और ट्रेड्समेन के पदों के लिए 18-42 वर्ष उमर निशित की गई है साती आम जवान के लिए 10 वी उतरिन और कलरक पद के लिए 12 वी पास होना चीए टाइपिंग आवसिक नहीं होगी सपाई करमचारी के लिए 8 वी बावार्ची धोबी पदों के लिए 10 वी सहीत समन्दित कागजात की योगेदा जरूरी होगी यहाँ पर उमिद्वार की जो उचा ही है वो 162 सेंटिमेटर वजन 50 किलो आपका जो चेश्ट है वो 77 से लेकर 82 सेंटिमेटर तक होना चीए साती सारिक समता मैदानी जाच आपको उतरिन करना होगा उमिद्वारों को बरती के लिए आते समय सभी सेक्षनिक दस्तावेज उसकी फोटो कोपी और 20 पासवर्ड सायच चितर आपको साथ में लेके जाना होगा अब मैं आपको कुछ महत्मुन बात बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होगे डिफेंज ओबलट की ओफिसली साइड पर है और इस साइड पर आपको हर लेटेस्ट रिकूटमेंट की जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाएगी चाहिए वह ओफलाइन रिकूटमेंट हो या ओनलाइन हो या एंसर की हो या एड्मिट कार्ड सबसे पहले आप यहाँ से डारेक्टली चेक कर पाएंगे नीचे जाएंगे तो टीये की त्यारी करने वालों के लिए एक अलग से बोक्स मिल जाएगा टीये आर्मी रेली 2020 और जैसे ही आज आप इस लिंक पे किलिक करते हैं टीये आर्मी का पूरा पेज ओपन होके आ जाता है यहाँ पर आप टीये आर्मी रेली बरती से जुड़ी पूरी अपडेट देख सकते हैं कि इस रिक्रूटमेंट रेली के तहट कौन-कौन से पदों पर रिक्रूटमेंट होगा और अलग-अलग पोश्ट के लिए अलग-अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी और कौन-कौन से जोनों की रिक्रूटमेंट रेली होगी और कौन से जोन में कौन से राजे सामिल किये गए सबसे पहले आपको पता होना चीए कि दोस्तों आपका राजे कौन से जोन से विलोंग है तो यहाँ पर जोन पैस्ट में हरियना, चंडिगर्ड, देली, पंजाब, हिमाचल परदेश और जमु कस्मीर के जो अब्यारती है वो जोन पैस्ट में सामिल किये गए जोन सेकिंड में आपका यूपी, मद्य परदेश, बियार, ओडिशा, जारकंड, चतिसगर्ड और उत्राकंड के अब्यारती सामिल किये गए दोस्तो सोल्जर जीडी के लिए अगर आप इस रिक्रूटमेंट ड्रेली में भाग लेना चाते हैं जो कि दोस्तो देवलाली नासिक में होगी और यहां पर आप दस्वी पास होने चीए साथ ही आपके 45% मार्क्स होने चीए 10th में तभी आप सोल्जर जीडी के लिए अपलाई कर पाएंगे और दोस्तो एज क्रिटेरिया में काफी ज्यादा जूट मिलेगी मतलब जिनकी एज 18 साल से लेकर 42 साल तक है वो सभी ब्यारती सोल्जर जर्नल ड्यूटी के लिए अपलाई कर सकते हैं वही सोल्जर टेकनिकल के लिए आप इस रिक्रूटमेंट ड्यूटी में भाग लेना चाते हैं तो दोस्तो आप यहापर 10 पलश टू पास होना चीए और 12 में आपके 45 परसंड मार्क्स और परतेग सब्जेट में अगर आपके 40 परसंड मार्क्स है तो आप टी आर्मी के सोल 30 परसंड मार्क्स है तब ही आप इस रिक्रूटमेंट ड्यूटमेंट में सोल्जर कलरक के लिए इलिजिबल माने जाएंगे वही सोल्जर ट्रेड्समेंट की बात करें तो ट्रेड्मेंट के लिए आपके चीफ वोसर मेंट, ड्रेशर, इस्टिवर्ट, टेलर, सुपोर्ट सबी के लिए रिक्रूटमेंट निकला है जिसमें आप दस्वी पास और आट्वी पास वाले अप्लाई कर पाएंगे अगर आप दस्वी पास से अप्लाई कर रहे हैं तो दोस्तों आप केवल यहापर दस्वी पास है तो इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते है दोस्तों यहां पर अलग अलग आपको वैकंसी देखने को मिल जाएगी कि कौन सी रेली बरती में कितनी कितनी आपकी वैकंसी रहने वाली है इस साइड का लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दूँगा जहां जाके आप पूरी डिटेल चेक कर पाएंगे डोकुमेंट आपको कौन-कौन से लेके जाने है तो बिलकुल इस डोकुमेंटों को आप त्यार कर लीजेगा दस्वी की मार्क सीट आपके पास में होनी चीए अगर आप सोल्जेट जीडी और ट्रेडमेंट के लिए अपलाई कर रहे है तो अगर आप कलरक के लिए अपलाई कर रहे है तो आप बारवी पास की मार्क सीट भी आपको साथ में लेके जानी होगी साहती ही दोस्तोग चर्टिपिकेट्ट ओएक साहती है डो मिंशाइड सर्टिपिकेट्ट्पिकेट एक आएक आईडिamasि आईड़ चोने छीए अगर आप NCC दारक है तो NCC certificate लेके जा सकते हैं अगर आप sports दारक है तो आप sports का national या international का certificate है वो आपको साथ में लेके जाना होगा तो बिल्कुल दोस्तों कापी अच्छी बात है आप सभी के लिए लंबे समय के बाद में इंतजार खतम होता हुआ दिखाई दे रहा है पूरी जानकारी आप डिटेल से देखना चाहते हैं साइड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा जहाँ जाके आप पूरी अपडेट देख सकते हैं अगर आपने भी तक टेलिग्राम ग्रूप जोइन नहीं किया है तो दोस्तों टेलिग्राम ग्रूप आप जरूर जोइन कर लिजेगा क्योंकि कोई भी रिकूटमेंट आता है या कोई भी ओपलाइन रिकूटमेंट आता है उसका नोटिपिकेशन आपको टेलिग्राम गुरूप पे ही सबसे पहले मिल पाता है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक वीडियो में तब तक के लिए जाएंजाबाद